बॉल्वूर फिल्म अंडेस्टी में जो काम्याबी दिलीप साहब ने अपने दोर में हासिल की थी वो शायदी कोई और अमनेता हासिल कर सकता है फिल्म अंडेस्टी में ट्रैजडी किंग के नाम से मशूर अमनेता दिलीप साहब आज भले ही हमारे बीच में नहीं लेकिन उनकी जिंदगी से जुड़े कई सारे दिल्चफ किस्सेवा कहानिया है जो आज भी सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे अपने दोर के सभी बड़े सुपरस्टारों के साथ दिलीप साहब के कोई ना कोई किस्से जरूर रहे जो की काफी हैरान कर देने वाले थे दिलीप साहब की चभी काफी उत्तम दरजी की थी वो हमीशा से अपने साथी कलाकारों को आगे बढ़ने के लिए प्रेड़ना का स्तरोथ बंते ही रहते थे और हमीशा से ही लोगों को वो सही दिशा निर्देश देते ही रहते थे उधारन के तोर पर अगर गोबिन्दा की बात करें तो गोबिन्दा पहले एक्शन से लबरीज फिल्मे क्या करते थे और एक दिन जब दिलीब साहब के साथ वो किसी फिल्म का हिस्सा थे तब उन्होंने अपनी जिंदगी में आने वाली कटनायों के बारे में बताया तब दिलीब साहब ने उन्हें समझाया कि तुम एक्शन फिल्मों के लिए नहीं हो, तुम कॉमेड़ी फिल्मे क्या करो और जब कॉमेड़ी में गोबिन्दा ने हाथ हजमाया तो उन्होंने बॉल्जबर फिल्म नश्टी में एक अलकी मुकाम हासिल कर लिया गोविंदा को जो काम्यावी कौवडी में मिली वो शायदी किसी और दरजी की फिल्मों में नहीं मिली होगी और यही रुत्बा था दिलीप सहाब का वो हमीशा सही लोगों को सही दिशा निर्देश देते ही रते थे और उनकी प्रेड़ना पाकर कई सारे अबनेताओं ने खुम नाम भी कमाया अगर नाम लेंगे तो कई सारे स्टार्स के नाम आएंगे और उन्ही मैंसे एक थे बॉल्लीवड एक्टर नशिरुदिन सहाब यहां हम आपको इस बात की जानकारी देना चाहेंगे कि बॉल्लीवड अबनेता नशिरुदिन सहाब पूरी तरीके से स्वस्त हो चुके है नशिरुदिन सहाब उसी हिंदुजा अस्पिताल में एडमिट थे जहां तवियत बिगरने के बाद दिलीब साहब को भी एडमिट किया गया था और उनका निधन हो गया नशिरुदिन सहाब ने कहा कि जब वो एडमिट थे तो साहिरा बानों उनसे मिलने भी आई थी और उनकी खेरियत ले रहे थी बाकी एक्टर्स की ही तरह नशिरुदिन सहाब ये दिलीब कुमार के बहुत बड़े परशन सक थे हाली में क्रेटिक सैप मुहंबत को दिये इंटर्वू के दुरान नशिरुदिन सहाब ने बताया कि कैसे एक बार जवए दिलीब कुमार से मिले थे तो उन्होंने उनसे एक्टर बनने की इच्छा जाहिर की थी तो दिलीब सहाब ने उन्हें डिस्कैरिज कर दिया था मुंबे में अपने पुराने दिनों को याद करते हुए नशिरुदिन सहा ने कहा था कि वो उस दोरान अपने पैरेंट्स के साथ टच में नहीं थे मगर उनकी फैमली दिलीब कुमार की फैमली के थुरू नसीर की खैरियत लिया करती रहती थी नसुरुदिन सहा के पिता की बड़ी बहन सकीना आपा की दिलीब सहाब के साथ जान पैचाब थी तो दिलीब कमार के घर में नशुरुदिन सा हफता भर रुकते थे और इसके बाद उन्हें उनके घर भेज दिया जाता था अच्छे घर के लोग एक्टर वगएरा बनने की कोशिश नहीं करते हाला कि नशुरुदिन सा ने अपने मन की सुनी और वो बन के इंडस्टी के सबसे बड़े महान एक्टरस में से एक लेकिन जब इस बारे में उन्होंने दिलीब साहब से राय ली थी तो उन्होंने कुछ ना कुछ देखकर नशुरुदिन सा को ये मश्मरा पेश किया था उनका कहना था कि अच्छे घर के लोग एक्टर्स या फिर फिल्म इंडस्टी में अपना नाम नहीं कमाते वो पल लेकर कुछ बड़ा काम करते हैं लेकिन दिलीब साहब की नसुरुदिन साह ने बात नहीं मानी और जैसे कि आप सबी चांते हैं कि फिल्म एंड़स्ट्री में नसुरुदिन साह का भी एक अपना अलगी मुकाम है वहीं दूसरी और नसुरुदिन साह और दिलीब साहब की अगर फिल्मों की तरफ नज़र डाले तो दिलीब कुमार और नसुरुदिन साह ने इत्फाकर एक फिल्म में साथ में काम भी किया है कर्मा फिल्म में दोनों दिगज कलाकार एक साथ सक्रीन शेयर करते हुए नजर आए थे 7 चुलाई 2021 को दिलीब कुमार ने अंतिम सांस ली थी और दिलीब कुमार की रेधर पर पूरी फिल्म अंड़स्टी गम जदा नजर आई अमता बक्चल से लेकर शारू खान तक दिलीब साहब के अंतिम्यातरा में शामिल हुए थे